हम बात कर रहे हें इसमगत अरविन Кेजिवाल के कल दिएगा इस्तिफे के बाद जिस तरह के हालाद बने हुए हैं और क्या रोखे क्या राज़ितिक हल्चल इसमघ्ड दिल्ली परदेश में हमारे साथ अर्विंद खोकर वारे समभाद आता है के जीवाल के घर पर आप अर्विंद इस वक्त हैं वहाँ पर किस तरीकी की हल चल है क्या नेताओं का कोई आना जाना है कुछ सियासी सरगर्मिया किस तरीकी है हुआ परसात आलभी प्रसात दिया को दिली विदान सभा को तुरंद भंक करके तुरंद चुनाव कराया जाएं आमाद्मी पार्टी की इसी रणनीती है कि दिली में जो लोकसभा के साथ चुनाव कराया जाएं इसी रणनीती में मन्थन करने के लिए इसी इस्टेटियों कैसे आगे बढ़ाया जाएं आज केजरिवाले घर मेहत्पूर बैटक होने जा रही है इसके लावा लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी है किस परकार की जाएं तो इस तरह से कल करेंड बेदी का ट्वीट आया है कि लोकपाल के लिए नहीं लोकसभा के लिए इस्तिपा दिया गिया है उसके बाद आमाद्मी पार्टी की राजनेती की मुश्किल बढ़ी है कि अगर अर्विन केजरिवाल की नाम की गोशना अभी कर दी जाती है तो विरोधियों को हमला करने का एक और तेज मौका मिल जाएगा अर्विन केजरिवाल पूरे अपने मीडिया को अपने अपने आसपास रखना चाते है लेकिन उसके बाद जिस तरह से मंत्रियों का और प्यासी के जो बड़े नेता है जो अवामाद्मी पार्टी की पॉलिटिकल अफेर्स कमेटी है उसके बड़े देता हो का जैसे जैसे अवामाद्मी पार्टी ने पहले कहा था कि 10 जनवरी आप जनवरी के पहले हफ्ते में जो मिद्वारों की कम से कम गोशना कर दी जाएगी लेकिन अब फरवरी का 15 फरवरी आज है वो गोशना नहीं हो पाई इन सब पर चर्चा आज करने के लिए बैटे कुई कि हमाद्मी अब यह साथ मेहमान लगातार बने हुए हैं और डॉक्तर सुब्रो कुमल दत्ता हमारे साथ हैं आप राजनुतिक विश्लिशक हैं और डॉक्तर दत्ता क्या कहता है आपका विश्लिशन जो जिस तरह की स्तितियां बन रही है विकल पर मैं आपसे जवाब चाहूंगा आप उसके बिजनेस पर अगर लिस्टेट हो कोई भी क्लॉस या फिर कोई भी बिल और उस पर अगर सरकार की आगर डिविट होती है तब वह आउटगोइंग गव्मेंट लेफटनेन गवर्नर को या फिर गवर्नर को लिग सकता है फॉर दिशॉल्विंग अभी एसेमली पर बह हाउस में प्लेस हो और उस पर बहस हो कि मतलब जन लोगपाल बिल इंट्रिद्यूस होना चाहिए या नहीं होना चाहिए लेफटनेन गवर्नर की चिट्टी पर पहले वोटिंग हुई जो कि हाउस की बिजनेस में लिस्टेट नहीं थी और उस पर मैजरिटी ने वोट किया कि नहीं इस पर चर्चा होनी ही नहीं चाहिए तो एक आन डिस्टेट चीज़ पर जब सरकार की हार हो गई है उसके बाद स्पीकर ने बकाइदा कहा कि जन लोगपाल बिल देरफोर इंट्रिद्यूस नहीं हो सकता है तो इसलिए जो में जो प्राइमरी जो चीज़ था डिस सरकार किसी भी किमत पे रेकोमेंट नहीं कर सकती है और वो अगर रेकोमेंट भी करते है तो वह बात देनीय नहीं है लेटनेन गवर्नर के उपर और कोई भी अगर चुनोती देता है किसी भी कोट पे तो वो तुरंत एक्सेप्ट हो जाएगा और आम आदमी पार्टी की जो दलील है वो दलील बर्थास्त हो जाएगा दूसरी बात यहां पर आप आती है कि आप विकल्प क्या है विकल्प यह है कि लेटनेन गवर्नर के पास दो तरह का सिचुएशन है एक है कि भारतिय जनता पार्टी को सिंगल लाजेस पार्टी होने के नाते दूबारा नहोता दे कि आप सरकार बनाईए और उस पे अगर बीजेपी आनाका नहीं करती है या फिर बीजेपी आगार बहुमत नहीं हमारे साथ मनोहर मनोज हैं वरिश पत्रकार बने हुए हैं मनोज जी अब विकल्ब क्या वज़ता है डॉक्टर सुब्रु कमल दत्ता ने बताया कि कुछ गल्तिया हुई है किस बात की संबावना जादा लगती है इस प्रस्तिती में जाहिर तोर पे जो केंदर में जो सत्ता रूड होती है सरकार वह एक राजरीतिक रणनीती के तहत फैसला लेती है दिल्ली के विधानसभा चुनाओं के बार जो प्रस्तितियां बनी थी उसमें कॉंग्रस के केंदरिया नित्रतु ने यही सोचा कि भाजपा को टैकल करने के लिए एक तीसरे फ्रंट को हमें सपोर्ट करना चाहिए लेकिन जिस तरीके से आप पार्टी ज़्यादा स्यानी पार्टी के रूप में अपने आपको साबित कर रही है वो एक तीर से वो भाजपा और कॉंग्रस दोनों का शिकार करना चाह रही है तो ऐसी प्रस्तिती में जब तक केंदर सरकार है दो या तीन महीने के लिए हमें लगता है वो suspended motion में ही एक तरह से विधान सभा को रखेंगे और हमें नहीं लगता है कि अगले लोग सभा चुनाओ के साथ जो है विधान सभा चुनाओ की सिफारिश जो है वो उपर राज्यपाल करेंगे अब ये निर्भर करेगा कि अगली जो लोग सभा चुनाओ के बाद से जो केंदर में सरकार बनती है उनके पाले में ये गेंद होगा कि दिल्ली को लेकर के क्या फैसला लिया जाए और मुझे यह नहीं लगता कि दिल्ली विधान सभा चुनाओ जो है अगले लोग सभा चुनाओ के साथ कराए जाए जी बिल्कुल जो सत्तारूड सरकार होगी उसके तहत दिल्ली के एक तरह से भागे का फैसला होगा कि यहां सरकार किस तरह की चलेगी चुनाओ होंगे या नहीं होंगे यह फिर से जो है भारते जंतापार्टी के सरकार बनने की संभा होना है शाम जाजू जी क्या जवाब है बीजेपी की तरफ से क्योंकि लोगों की जारत और उम्मीद यही है आप एक बड़ी पार्टी के तोर पर आपकी पार्टी दिल्ली में आई थी लोगों की उम्मीद आप से इस वक्त बनी होई है एक तो सुब्रतो दत्ता जी ने जो स्पष्ट किया वो बहुत पष्ट बात है जो सरकार माइनॉरिटी में थी उनको 27 वोट पड़े उनके खिलाब 42 वोट पड़े तो इसे सरकार का एक ही फर्च बनता है कि उनको अपना इस्तिपा देना होता है उनको आगे के रणदीती के आगे लग करना यह कहना अनका संविधानिक था अगर हुण ने वोटिंग क्यों लिया उन्हों ने वोग पत्र पीश यह शिक्राब क्योंक पास था सम्विधानिक प्रक्रियांग को अलग करके केवल अपना हिड़न अजेंडा लेकर वाई हुक और कुरूक उनको तो इस्तिफा देना ही था वाई इसलिए वो मोके की तलाश में थे और यह पहली सरकार है कि जो हम 48 आवर्स के लिए बचे है जाजू जी कपिल मिश्रा आप से कुछ कहना चाहरे है इस वक्त जी जाजू जी जाजू साब आपने शायद देखा नहीं कि वहाँ पर हश्वर्दन साब क्या कर रहे थे किस तरह से बुखलाय हुए थे और भाजपा के विधायक क्या हरकते कर रहे थे और राजपाल के पत्र के उपर ही तो पूरा हंगामा हो रहा था और आप कह रहे था है कि राजपाल के पत्र को हमारी सरकार नकार सकती थी सर आपके 32 विधायकों ने पिछले दो दिनों से विधान सबा को चलने नहीं दिया सर सारे के सारे नियम कानून मर्यादा लोग तंत्र की ताक पर रखकर कॉंग्रेस के साथ मिलकर आप लोग वहाँ पर क्या ड्रामा कर रहे थे उपराज़पार के पत्र पर और अब कहते हैं कि पत्र को नकार दिया जाना चाहिए ना एक चीज है जाजू साब अभी की इस्टिती में ऐसा लग रहा है कि भारतिये जंता पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी मिलकर कोई रास्ता निकाल रहे है कि दिल्ली में कोई सरकार बन जाए जिसमें आम आदमी पार और कॉंग्रेस को आपके लोगों में हिम्मत है तो दिल्ली में चुनाओ के मैदान में उतर के देखिए जनता आपको सबक सिखा देगी। पुदारन पेस किया कि ठीक है दिल्ली की जनता का ये मेंडेट है तो उस मेंडेट के अनरूप जो केजरिवाल जी ने वायदे किये हैं अगर वो पूरा करते हैं और सरकार बनना चाहिए तो हमने उन्हें बिना सर्क समर्थन दिया और उसके बाद वो सरकार चलाने के बजाए दूसरे कामों में लग गये धरना रोड पर देने लगे जो उनकी पुरानी आदत है वो पुरिसिटी ओरिंटेट पॉलिटेक्स करने लगे उन्हें इन चीजहों से मतलब नहीं था कि सासन कैसे करें तो रुको भाया ये ये उनका पुराना नेचर है अब जो परसित्या बन होना है तो उन्हें भी हमें तलासना चाहिए और नहीं तो फिर जो भी समयधानिक जो हमारा तौर तरीका है जो समयधानिक प्रावधान है इसे परिस्टितियों में उस अनुरूप फैस्दा लेंगे और उसका सम्मान सभी पक्षकों करना चाहिए जहां तक रही कि क्रिसी को मजाक बना कर रखता है चली आपकी बात सुनी हैं आपर कपिल को भी सुन लेते हैं कुछ कह रहा है कपिल सबसे पहली बात तो कॉंग्रेस की राजनीती का यह जवाब था कि 42 विधायकों वाली कॉंग्रेस आज पूरी की पूरी है कि इनोवा में आ जाती है और ए हिंदुस्तान का सम्विधान कहता है सर राश्पती या उपराज पाल यह मंत्री मंडल की सलाहों के अधार पर काम करते हैं तो आपकी सरकार क्या सलाह देने वाली है केंदर में बैटे शिंदे साब क्या आदेश देने वाले हैं भाजपा क्या आपस में डील करने वाली है कै कैसे ये मुकेश अम्मानी जी के खिलाफ FIR जो है इसको रोका जाए कैसे शीला दिक्षित जी के खिलाफ जो बिश्टाचार की जाचे खुली है इन सब को रोका जाए इसी पर तो आप दोनों जुटे हुए है तभी तो चुनाओ से भी डर रहे हैं होने दीजिए ना और इस पर जवाब देंगे